इमाचल परदेश दी पहाडियां दे वीच लगातार मानसुन दी बारिश हो रही है पिछले दो दिना तो हो रही बारिश दा वाटर लेवल दे भी उते असर वेख्या जा रहे है इस वेले असी मुझूद ने चाव डैम दे उते जड़ा सुकुना लेक दा डैम है पिछले ए सकते हो कि पिसले दो तिन दिना दी पहाड़ा दी बारिश दा असर इनना पे है कि दो फिट चाव डैम दा वाटर लेवल बद गे ग्यारा सो एक सट फिट एड़ी समुद्दर तल तो उन्चाई हैगी लेकिन इस वेले ए जड़े ग्यारा सो पच्पन फिट दे आगया यान अथिक दी पहाड़ियां ओना दा पानी एथि आ जब्याख सिक लेख दे City आ लेक्त फिट पानी जान था सो माधे कर इस दी ग्यारा सो कि टुट टच कर जै ऑस तो बाद एसवेश पानी न्हाँ टो चड़े जान दा थिक पे तक पाणी दैट्रेंडी एवातर वाटर लेफल भी काफी थले गया है क्योंकि लगातार पिसले दिना तो बारिषदी काट थे वखी गयी है क्योंकि मानसोन जेड़ा है ओबी इस वरे लेट आया है उसी कारण तो शुखना लेच था भी वाटर लेफल थले गया है क्योंकि अध्akra ते आज जड़ी बारिश होई है औस तो मोसम खुशगवार हो गया है ते इस वेड़े भी लोग कि थे खुब खुशगवार मोसम दा जड़ा आनंद ले रहे हैं हलां कि होर दिना देवीच तूप होंदी सी गर्मी होंदी सी गर्मी देवीच लोग की सुखना लेग ते काटा देड़ फुट उच्च चला गया है ते बारिश लगातार हुन होनी है क्योंकि मानसून दी बारिशाथ शुरू हो चुकी है ते सुखना लेग दा वाटर लेवल होर भी उच्चा जा सकता है ते नाले सुखना दी सफाई दा कम भी चल रहा है क्योंकि देवीच काफी का सुखना लेग देवीच ते कुल बिला के बरसाथ दा असर जड़ा हो वेखन मिल रहे है एक डेड़ फुट इदा वाटर लेवल बद गया है ते छे फुट दी कपैस्टी होन सुखना लेग दी भी है जड़ा दा नोर्मल वाटर लेवल ते इसनू आन देवीच छे फुट और जड़ियो गुंजाइस वेखी जा रही है होन वेखना होएगा कि ओन वाले समय देविच किन्नी कोई बरसाथ जड़ियो पैंदी है ते चाओ डैम दा वाटर लेवल किन्ना उते अंदा है ते लबा लब कदों सुखना लेग भी हो जाएगी कैमरामैन हर्जोद देनाल Rajesh Chauhan, Living India News, Chandigarh